देखिए यही जगा है जहां बाबा पहले बैठा करते थे गलगली धाम, कातिक केला, जड़ी बुटी दवारा तूटा हुआ हड़ी जोड़ा जाता है और विभिन तरह के रोगों का इलाज किया जाता है यहाँ पे चलिए आपको दिखाते हैं यहाँ पे एक छोटा सा तलाब है जिसका पानी हमेशा बहता हुआ रहता है यह पानी कभी नहीं सुखता है गर्मी वर्षा जाड़ा सभी में यहाँ पानी रहते हैं यहाँ पानी स्वच हो साफ है आप देख सकते हैं कर दो दोस्त देखिए आप लोग आज कातिकेला दिखाते हैं गलगली धाम जहां हर प्रकार हे रोगों का इलाज होता है देखिए उजी जगह हम लोग जा रहे हैं कातिकेला यह लाल गंज से थोड़ी दूरी पर पड़ता है इसके रोट ऐसे हैं देख सकते हैं यह बीच पे मंदीर है शिव का मंदीर है यह रास्ता है यह बैद जी बैठते हैं जोब यह बैद जी से बिलाते हैं देखिए दोस्त हम लोग अलगली धाम पहुंच चुके हैं और यहां पे बैठ कर रहे हैं बैठ दीका यहां पे सभी कोई वेट कर रहे हैं आप देख सकते हैं सभी कोई बैठ के वेट कर रहे हम लोग भी बैठ कर रहे हैं चली आगे बाबा से मिलाते हैं वेट करें यही गलगली धाम है यही पेस बैठ जी बैठते हैं यह गलगली धाम काती केला है बैठ जी बैठते हैं जी बैठते हैं पाइसा ने पाना कुछ गाली को ला मंजीर वहां तरह नहीं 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 है पटा आचि रहें में थे लेचा है। आण से अच्छा है ना आपका नालाजाम होगा, ना आपका कुजरा स्थाराटी करेंगा। उतका नाम है निम्वूर से सफाई किजिए, केतनो गंदा लागे लोु हुख़र। एक अप्रा में गंदा लगे गी बर्तन है तो उने तर्मिन अप्राइब ही नहाने के लिए मिखी नहाईए तो इकला परवाही के जे तो इसाम होता है पेट कर गरवरी देखे़ दोस्त यही है गल गली धाम इसी में अंदर बाबा बेटते हैं आपको दिखा चुके हैं देख सकते हैं नहीं सकते हैं वो लोग विलाते हैं जिसका पैरहा टूट गया है दरज बता सब्राइब देखता है कब आये हैं विहार सकले पहले बाबा उधर पीपल के पेड़ के पास बैठते थे अब वो अपना मकान बना लिये हैं सभी तरब से हवादार मकान है वो इसे बनाए कि सब तरब से वहाँ हवा गुषते हैं और मरिजों का रहने के लिए भी बनाए है बगल में आप देख सकते हैं चारों तरब से पहा हैं आप कभी गलगली धाम आई है यहां दरद के लिए हर तरह का बीमारी का इलाज होता है बिशेस का टूटे-फूटे पैरों हाथ कभी देखे यहां बहुत दो-दोसे लोग आते हैं सभी गारी जब परकर के बिहार से बंगाल से पटना से सब ही जगा से लोग आए हुए हैं बैठे वेट कर रहे हैं अपने नंबर का इंतिजार करें यहां पर टोकन देता है अब यहां से टोकन ले सकते हैं टोकन लेने के बाद अंतर जाना पड़ता है बाबा के पास वो नंबर से देखते हैं जो जैसे आते उस तरह से यह हैं बाबा गलगली धाम उसका मकान है इस तरह से बनाएं वो कच्छा दूध में अपना दवा देते हैं दरत के रहें सभी को दिये हुए यह लोग पी रहे हैं आप सभी वेट करें अपने लाइन केंपे जात कैसा लग रहा है पिने कच्छा दूध गया है कहां देख सकते इस तरह इसमें दवा मिलाया हुआ हुआ है जाड़े बुटी सभी मिलाया हुआ हुआ है यहां के बन ही रहा है अभी वो मकान बन रहा है देख सकते हैं पहले पीपल के पेड़ के नीचे बेटे थे अभी मकान बना चुके बन ही रहा है वो हर परकार के बीमारी के लाइब आप लोग क्या चुछ के लिए दिखाने आए दरत का ये दवा दिये पीए तो कैसा लगा आप लोगों को ठीकी लगा इसमें जड़ी बुटी मिला या हुआ है कितने बार आप आए? छे बार पुशचर हो रहा है ठीक लगा नेया देखिए ये कमर दरत से नहीं सकती थी अभी तीन-चार बर आई और इसका थोड़ा बहुत ठीक हो चुका है अब दरत नहीं दे रहा है ये देखिए ने सकती है अभी स जोड़ों का दराज है विमारी का इलाज होता है बाबा अच्छी परस हिलाज करते हैं चार पार दराज करता है यह रहाँ आए यह लालबंज में परता है लापुम लालबंज चलिया आप चंतकर चलिये दोस्त आज के लिए इतना ही देखे गलगली धाम आज के लिए इतना ही मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें धन्यावाद